Welcome Tara family, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो देखते हैं कि आज की रीडिंग, अभी की रीडिंग के लिए डिवाइन आपको क्या गाइड करना चाहते हैं, उनकी तरफ से आपके लिए क्या मैसेजेस और गाइडेंस है। तो पहली बार जुड़े हैं, आपका बहुत बहुत स्वागत है। फिर से वापस आए हैं, इस परिवार का हिस्सा है तो भी आप सबका बहुत सारा welcome है। आप सभी का स्वागत है आपके ही परिवार में। तो देखते हैं अभी की रीडिंग के लिए डिवाइन आपको क्या गाइड कर रहे हैं। Thank you so very much dear divine. तो आप में से किसी का भी जन्मदिन हो तो आप लोग को जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं। ईश्वर हमेशा ही अपनी कृपा, अपना प्यार आपके साथ बनाए रखे। Thank you so very much dear divine. क्या गाइड करना चाहते हैं कलेक्टिव में सभी को? स्नो एंजल का कार्ड है, the signs are with you already, तो आपको ऑलरेडी साइन मिल रही हैं। Autumn is my last chance, please don't lose hope. 4 और 6। Thank you so very much dear divine. Violet angel, breaking down, okay. Thank you so very much dear divine. Sphere mermaid, your sensitivity is beautiful. Bottom of the deck है जय माँ काली। I am काली का card, from death comes rebirth. ये जो भी चीज़ है ख़त्म हो रही है आपके लिए, जो भी चीज़ें आपको परेशान करती रही हैं, सबसे पहले तो जो मैं यही समझ पाई हूँ। Thank you so very much dear divine. First card का क्लैरिफिकेशन दे दीजिए। तो आपको साइन लगातार मिलते रहेंगे, आपकी एनर्जीज में क्या हो रहा है या आपको मिल रहे हैं, और अगर आप ध्यान नहीं दे रहे हैं तो ध्यान दीजिएगा। Thank you so very much dear divine. To provide some body work space, place, study, modify, change your behaviour, flexible. तो आपको जो भी साइन मिलेंगे उसके अकॉर्डिंग आपको फ्लेक्सिबल बन के रहना है। यहाँ पे कोई इंसान लगातार आपको होपलेस बनाने की कोशिश कर रहा है, या फिर आपके जो भी ऑफिशियल अकाउंट्स हैं उनको हैक करने की कोशिश कर रहा है, ठीक है। Thank you so very much dear divine. Thank you so very much dear divine. क्या गाइड करना चाहते हैं? जेल पेन्स का यहाँ पे मैसेज है, कार्ड ले लेते हैं। Thank you so very much dear divine. Third card का क्लैरिफिकेशन दे दीजिए। कैमिलियन का यहाँ पे मैसेज है, flexible, resourceful, versatile. Thank you so very much dear divine. Last card का क्लैरिफिकेशन दे दीजिए। Thank you so very much आपकी गाइडेंस के लिए। Thank you so very much dear divine.
Developing photos. तो आपको यहाँ पे जो साइन देने की कोशिश की जा रही है वो आपको लगातार मिलते रहेंगे आपके गाइड्स के द्वारा समय समय पर, क्योंकि सबके लिए अपने पर्सनल साइंस होंगे। लेकिन आपसे यही कहा गया है कि आपको पता है कि आपके लिए क्या होना है या फिर क्या नहीं होना है। अगर आपको नहीं पता है या फिर आप कहें कि आपको नहीं पता है, तो ये आपकी एनर्जीज में, जैसे कि मैंने एक वीडियो बनाया था कि ऑलरेडी ईश्वर ने चुन लिया है कि आपके लिए क्या होना है और आपको किस दिशा में बदल जाना है या आगे बढ़ना है। ईश्वर आपको गाइड करेंगे और वो आपको ही गाइड करेंगे और जब समय आएगा तभी गाइड करेंगे। सी टर्टल का यहाँ पर मैसेज है आपके लिए। सी टर्टल आपसे यही कहता है कि गो विद the flow रहिए, यानी कि आगे बढ़ते रहिए, ज़्यादा सोचने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बहुत बढ़िया बात है। Okay, thank you so very much dear divine, thank you so very much. कुछ मामलों में आपको ये कहा गया है कि आपको आपके पास जो भी आप जिन चीज़ों को करना चाहते हैं, जिन कामों को करना चाहते हैं, जिन जिन चीज़ों में इन्वेस्ट करना चाहते हैं अपनी लाइफ को लेकर, आपको करना चाहिए। यानी कि आप एक्सप्लोर कीजिए आपके लिए क्या ऑप्शन हो सकते हैं, उसमें से ही आपके लिए कुछ ना कुछ अच्छा निकल कर आएगा। Bright heart light, open connections. तो आप कनेक्शंस के लिए ओपन होंगे डेफिनेटली, या फिर आपको होना चाहिए। आप यहाँ पे जो भी सिचुएशन है इसमें किसी ने आपकी लाइफ के अंदर जो चीज़ें करने की कोशिश की है कि कोई आपके अकाउंट्स को हैक करने की, आपके ऑफिशियल अकाउंट्स को हैक करने की कोशिश कर रहा है। साथ ही साथ आपका जो भी कनेक्शन है डिवाइन के साथ में, और उसके लिए आपको बहुत ही ज़्यादा होपलेस बनाया गया है और आपको आपके लिए चीज़ें कुछ इस तरह से मुश्किल की गई थी या करने की कोशिश की जा रही है कि आप कुछ भी चेंज ना कर पाएँ, या आपके साथ में ऐसा हुआ है कि आपको कमज़ोर बनाने की कोशिश किसी ने की है कि आप कमज़ोर हो जाएं जब आपके लिए बदलाव का समय हो। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा इस बात को। Listen to your intuitive feelings, your body is receiving accurate messages from the divine. तो आपके लिए जो भी मैसेजेस हैं डिवाइन से आपको बहुत ही क्लियरली मिलेंगे, या फिर आपको ये साइन मिल रहे हैं, या फिर जब आपको मिलेंगे तो आपको परेशान नहीं होना है, आपको उसके अकॉर्डिंग ही काम करना है। यानी कि डिवाइन यहाँ पर आपको लगातार गाइड करेंगे। ये बहुत ही डिवाइनली गाइडेड एनर्जीज हैं। यहाँ पे पहले तो माँ काली ही अपीयर है और दूसरा डिवाइन यहाँ पर आपको खुद गाइड करना चाहते हैं, डायरेक्टली गाइड करना चाहते हैं, तो इसमें किसी का भी कोई इंटरफेरेंस या गाइडेंस नहीं होगी। यानी कि ये 1-to-1 connection की बात है डिवाइन से आपकी। Emotional sensitivity, honour and respect your deep sensitivity as it is a gift to us all.
कुछ ऐसी ही एनर्जीज हैं जहाँ पर आपसे कहा गया है कि आप अपनी इमोशनल सेंसिटिविटी के अंदर या अपने इमोशंस के अंदर या जितने आप सेंसिटिव हैं उनके अंदर आप उसको अप्रिशिएट कीजिए और जो भी आप इमोशंस महसूस कर रहे हैं, चाहे आपको आप इमोशनल हो रहे हैं, आपको अच्छा लग रहा है, आपको बुरा लग रहा है, या फिर आपके अंदर बहुत सारे इमोशंस के उतार चढ़ाव आ रहे हैं, वो आपके लिए अच्छा है। उसके लिए आपको सेकंड थॉट लाने की ज़रूरत नहीं है कि आप बहुत ज़्यादा इमोशनल हो रहे हैं या फिर आप कुछ और महसूस कर रहे हैं। आप जो भी महसूस कर रहे हैं वो सब कुछ डिवाइनली गाइडेड है और आपको आपके हार्ट से जोड़ने के लिए ही है, यानी कि आपको सही रास्ते पर ले जाने के लिए या रखने के लिए है। Thank you so very much, dear Divine. Heal away addictions. It is time to let go of behaviors that are blocking you from your heart desire. Ask Archangel Raphael to help you with this healing. तो आपने पहले भी कभी अपने लिए मदद मांगी होगी, है ना? आपने कभी पहले अपने लिए मदद मांगी होगी। अब आपको ज़रूरत है कि आप दोबारा मदद मांगे ईश्वर से, या फिर आप किसी भी चीज़ में अगर एडिक्ट हो गए हैं या फिर आपको किसी इमोशंस का, किसी इस तरह के एडिक्शंस का अंत करना है जो आपके हार्ट की आपके लिए हार्ट में ब्लॉकेजेस लेकर आते हैं, यानी कि इस तरह की दीवारें आपने खड़ी कर ली हैं कि रिश्ते अच्छे नहीं होते, लोग अच्छे नहीं होते, या हमें अच्छे लोग मिलेंगे ही नहीं, या हमारी लाइफ में कुछ अच्छा होगा ही नहीं। इन सारी चीज़ों को, ये एडिक्शन की तरह हो गया है, इस सारी चीज़ों को, इस दीवार को आपको तोड़ने की ज़रूरत है, दूर करने की ज़रूरत है। तो अपने आप को इंस्पायर रखने का काम आपको करना होगा, चाहे उसके लिए आपको थोड़ा सा नेचर में जाने की ज़रूरत पड़े या थोड़ा रिलैक्स होने की ज़रूरत पड़े। Thank you so very much dear divine. First row का क्लैरिफिकेशन दे दीजिए। Thank you so very much आपकी गाइडेंस के लिए। डॉन जून की एनर्जीज हैं। Using the power of romantic attraction for private agendas spotlights your positive seductive qualities. तो आप में से जो लोग भी अपने इमोशंस को पूरी तरह से सेलिब्रेट नहीं करते हैं, आप कीजिए, क्योंकि यहाँ पे कोई इंसान आपको आपके ही इमोशंस के लिए या फिर आपकी एनर्जीज के लिए नेगेटिव महसूस करवाने की कोशिश कर रहा है, चाहे वो आपके रिश्ते हों, आपके लिए कोई होप वाली चीज़ें हों, या आप किसी चीज़ से कहीं दिल के कनेक्शंस आप रखते हों, कोई आपका रोमांटिक कनेक्शन हो, आपकी मैरिड लाइफ हो, आपकी फैमिली लाइफ हो, आपका करियर हो, ये जिस भी चीज़ में आप अपने आप को प्यार में पाते हैं, जिस भी चीज़ को आप अपने लिए अच्छा समझते हैं, ये इंसान कहीं ना कहीं आपको, कोई इंसान कहीं ना कहीं आपको होपलेस बनाने की कोशिश कर रहा है, या किसी ने की है पास्ट में भी, या कोई अभी भी कर रहा है। तो आपको यही चाहिए कि आप अपनी क्वालिटीज़ को या फिर आपके अंदर जो भी जो भी आपके अंदर अच्छे गुण हैं उनको उभारिए। अगर आपको डांस करना अच्छा लगता है, अगर आपको म्यूज़िक गाने गाना अच्छा लगता है, गाने लिखना अच्छा लगता है, म्यूज़िक क्रिएट करना अच्छा लगता है, कुछ और आपको कोई डिज़ाइनर कपड़े बनाने या आपको कपड़े सिलने का शौक़ है, आपको बालों का कुछ करने का शौक़ है, आपको जो शौक़ है उसको मारिए नहीं, उसके अंदर कुछ ना कुछ आप अलग तरह से अपनी चीज़ें कर सकते हैं। यानी कि अपने शौक़, जो भी आपके शौक़ हैं उनकी तरफ आपको जाने की ज़रूरत है, अपनी हॉबीज़ को आपको बढ़ाने की या उनको देखने की ज़रूरत है। कोई इंसान यहाँ पर आपको होपलेस बनाने की कोशिश कर रहा है आपकी खुशियों के लिए, ताकि आप होप ना रखें कि मेरा भविष्य, मेरी ज़िंदगी अच्छी हो सकती है। तो रिवर्स में आया है स्लेव का card, giving your will power to an external authority out of fear of making your own choices. तो देखिए, मैंने आपसे कहा ही था अभी कि कोई आपको यहाँ पे होपलेस बनाने की कोशिश कर रहा है। जब आप अपनी will power को किसी और को उसकी अथॉरिटी दे देते हैं फियर की वजह से, और आपकी लाइफ की चॉइसेस वो करता है, तो आपकी लाइफ के अंदर कोई इंसान आपकी एनर्जीज को, आपके काम को, आपकी लाइफ को मैनिपुलेट करने की या तो किसी ने कोशिश की है, मे बी किसी पर्सन ने की हो, चाहे ये इंसान थोड़े समय के लिए आपके जीवन में आया हो और एक चाहे दोस्त के रूप में हो, किसी रिश्तेदार के रूप में हो या किसी और रिलेशन के रूप में हो, मेल फीमेल कोई भी हो सकता है, चाहे आप फीमेल हैं तो ये कोई फीमेल भी हो सकती है। लेकिन इस इंसान ने आपकी एनर्जीज को या फिर आपकी लाइफ को अपने हिसाब से मोल्ड करने की कोशिश की, ताकि आप कहीं ना कहीं डर के मारे इस इंसान को ये कहें कि तुम ही मुझे सही गाइड कर सकते हो या कर सकती हो, अब तुम ही मुझे गाइड करो कि क्या है, है ना। और इस इंसान ने आपके ऊपर डेफिनेटली यहाँ स्पेल वर्क तो है ही, क्योंकि इस चैनल पे उन चीज़ों की बातें होती ही हैं। तो इस इंसान ने आपको होपलेस बनाने के लिए आपके चारों तरफ इस तरह की बाइंडिंग ब्लॉकिंग की है, या फिर आपके साथ में वो रूप रंग बदला है जिससे कि आपकी एनर्जीज को इसने मैनिपुलेट किया है और इसे करने की लगातार कोशिश की है। ठीक है, thank you so very much dear divine. इस इंसान ने बेसिकली आपको, जो इस इंसान का फंडा था ना, या फंडा रहा है, इस इंसान, पहली बात अगर ये किसी तरह के रोमांटिक रिलेशनशिप की बात करता है या किसी रिलेशनशिप की बात करता है तो ये इंसान लॉयल नहीं था या नहीं थी। दूसरा, अगर ये बात करता है किसी अदर रिलेशनशिप की, चाहे वो दोस्ती यारी रिश्तेदारी कोई सी भी हो आपकी, तो ये इंसान वो रहा होगा या इंसान वो रही होगी जिसने आपको किसी ना किसी तरीके से होपलेस ही बनाया होगा, यानी कि इस इंसान ने कभी भी आपको सपोर्ट नहीं किया होगा, और जितना भी इसने सपोर्ट किया होगा इसने अपने ऊपर आपको अपने ऊपर डिपेंड किया होगा। कुछ मामलों में ये इंसान आपको भड़काता भी होगा, ऐसा मुझे लगता है। मीडिएटर का कार्ड है, लास्ट रीडिंग में भी था, negotiating with an ulterior motive और hidden agenda either personally और प्रोफेशनली। लाइट एट्रीब्यूट्स हैं इसके, gift for negotiating fairness and strategy in personal and professional life, respect for both sides of an argument.
तो ये कोई ऐसा इंसान भी हो सकता है जो कि बीच में आपसे बात करता था, या जिस इंसान ने बीच में आपसे बात करी है, इस इंसान ने रंग बदलने की कोशिश की है। जैसे मैंने पहले ही कहा था, इस इंसान ने रंग बदलने की कोशिश की है लगातार और रंग बदला है। यानी कि जहाँ पे ये कैमिलियन यही होता करता है कि जिस जगह पे होता है उसी तरह के रंग में बदल जाता है। तो इस इंसान ने अपने ऊपर रंग चढ़ाने की कोशिश की थी जो कि इस पे चढ़ा नहीं। ये ऑलरेडी इंसान बहुत ज़्यादा फेक और बहुत ज़्यादा ट्रस्ट नहीं किया जा सकता है, बस शॉर्ट में मैं ये कह सकती हूँ। चलिए, ये भी रिवर्स में है। चाइल्ड मैजिकल की एनर्जीज हैं, शेडो एट्रीब्यूट्स हैं, pessimism, depression and disbelief in miracles, believing that energies and actions are not required for growth. तो ये इंसान, ये जो भी लोग हैं, इन्होंने पास्ट में आपको इस तरह की एनर्जीज देने की कोशिश की। जब आप मिरेकल्स पे यकीन ना करें और आप इस चीज़ पे यकीन ना करें कि आपको ग्रोथ करने के लिए एनर्जीज की या एक्शंस की ज़रूरत है, यानी कि आपको मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, आपको या किसी को किसी तरह के एडिक्शन में फंसाए रखा, या फिर ये इन लोगों की एनर्जीज हो सकती हैं जो भी आपकी एनर्जीज में एक्टिव हैं कि इन लोगों को लगता है कि इनको किसी भी तरह के एक्शन करने की ज़रूरत नहीं है, दूसरे की एनर्जीज को बस खा लो और पी लो, है ना। यहाँ पे भी ये कार्ड रिवर्स में है, बॉटम ऑफ the deck देख लेते हैं क्या कार्ड है। Child orphan, thank you so very much dear divine. इस इंसान ने ना आपकी लाइफ में आपकी, जैसे कि लास्ट रीडिंग में मैंने कहा था कि फैमिली को डिस्ट्रॉय करने की कोशिश की है, तो बहुत ही ज़्यादा ये एनर्जीज वहीं से आ रही हैं। इस इंसान के बहुत ही ज़्यादा अलग ही मोटिव थे और कपटी कपटी किस्म की एनर्जीज हैं यहाँ पे, इनकी दुष्टता वाली एनर्जीज हैं, जहाँ पर इस इंसान ने ना सिर्फ मे बी आपके बचपन से ही इस इंसान ने आपके ऊपर ये सारी चीज़ें की, ये आपको होपलेस बनाने की कोशिश की और हमेशा खुद को अच्छी एनर्जीज में रखा, या फिर ये इंसान आप पे बचपन से ही जादू टोने करता रहा है या करती रही है और इसने आपको एक ऑर्फन वाली ज़िंदगी जीने पे मजबूर किया है, फैमिली के होते हुए भी या माता पिता के होते हुए भी। देखिए मदर की एनर्जीज हैं वो भी रिवर्स में, तो ये खुद की कोई आपकी मदर भी हो सकती है जिसने थीफ की भूमिका निभाई है। समथिंग और abandoning children, smothering और abandoning children, instilling guilt in children for becoming independent. तो ये कोई आपकी मदर हो सकती हैं जिन्होंने बचपन से ही उन कामों को किया है जहाँ पर ये आपको कॉपी करती रही हैं। इस चैनल पे हैं ऐसे लोग जिनकी मदर ने उनके साथ ऐसा किया है भाई। तो आपको ओवर पावर करने की, आपको कंट्रोल करने की हमेशा ही कोशिश की है आपकी मदर ने या किसी मदर फिगर ने। अब ये मदर फिगर आपकी फैमिली में कोई भी हो सकती है, आपकी बड़ी बहन हो सकती है, किसी और की बहन हो सकती है। भैया माँ बहनें ही घूम रही हैं इस चैनल के ऊपर। Thank you so very much dear divine. तो ये इंसान दोबारा आपको अपनी एनर्जीज, आपकी एनर्जीज को कंट्रोल करके आपको होपलेसनेस देना चाहता है, ये चाहती है।
It is going to be okay, blessing is your. तो इस इंसान ने आपकी ब्लेसिंग्स को छीना है। लास्ट रीडिंग में यही एनर्जीज थी। इस इंसान ने आपकी ब्लेसिंग्स को बचपन से ही छीना है, या फिर ये इसी, चाहे ये आपकी मदर फादर कोई भी थे, इनको आपका ब्लेस्ड होना पसंद नहीं था, ठीक है। या ये जो भी मदर फिगर थी इसे आपका ब्लेस होना पसंद नहीं था, ये आपको अपने स्लेव बनाकर रखना चाहती थी। और ये कोई इस तरह की इंसान हो सकती है जो कि फैमिली के अंदर इसकी दखलंदाजी थी और इस इंसान ने लगातार आपकी फैमिली को डिस्ट्रॉय किया है। और ये तब चीज़ें रेजोनेट होती हैं जब आप सही थे, ठीक है। This family member is so much obsessed with your success for copying you. Thank you so very much dear divine. यहाँ पे यही एनर्जीज मैंने अभी आपको बताई हैं। ये कोई भी ऐसा इंसान हो सकता है जो कि आपके काम से, आपकी चीज़ों से इतना ज़्यादा ऑब्सेस है कि आपके जैसा ही बन जाना चाहता है। Thank you so very much divine messages को कंफर्म करने के लिए। तो ये किसी की सिस्टर, कज़न कोई भी हो सकती है भाई। Nosy in your business, using witchcraft, sabotaging hidden agenda, copy your style. दो बार कॉपी का मैसेज है, तो ये डेफिनेटली ये कोई इस तरह का इंसान है, मेल या फीमेल जो भी है, कि इसका प्रोफेशनली या पर्सनली हिडन एजेंडा है जो लगातार आपके कामों को, आपकी एनर्जीज को जानने की कोशिश करता है, करती है, या फिर ये इंसान आपकी जगह ले लेना चाहता है, यानी कि चाहे स्पिरिचुअल रियाम में हो या फिर इस वर्ल्ड में हो या फिर दुनिया के सामने हो, ये इंसान आपसे बेहतर बनने के लिए आपको रोक देना चाहता है कि आप रुक जाएं और ये इंसान आपसे बेहतर बन जाए। Thank you so very much dear divine. Thank you so very much dear divine. क्या गाइड करना चाहते हैं? The God army is in front of you for your protection. तो इसलिए माँ काली ऑलरेडी अपीयर हैं यहाँ पे। ये इंसान डेफिनेटली अभी भी आपकी तरफ ऐसी एनर्जी इसने भेजी है या भेज रहा है ये पर्सन या मेल या फीमेल जो भी है, जिससे आप अपनी लाइफ के लिए कोई भी एफर्ट ना करें। जैसे मैंने कहा कि आप स्टॉप हो जाएं, ये इंसान आपको स्टॉप कर देना चाहता है आगे बढ़ने से, या आपके काम को रोक देना चाहता है, आपके ऑफिशियल अकाउंट्स को हैक करवा कर किसी ना किसी शेप, साइज और फॉर्म में। सैजिटेरियस फायर एलिमेंट आपका या इसका हो सकता है फैमिली मेंबर का। Thank you so very much dear divine. Want you to give up, quit on yourself. Thank you so very much dear divine. जैसे कि मैंने अभी आपसे कहा, ये इंसान आपको स्टॉप कर देना चाहता है। Thank you so very much divine. Messages को कंफर्म करने के लिए स्माइल कीजिए, हंसिए, मुस्कुराइए, क्योंकि ये तो होने वाला नहीं है। Thank you so very much dear divine. This is not for everyone. You are not from same family. तो ये सबके लिए मैसेज नहीं है। आप सेम फैमिली के पर्सन नहीं हैं, आपको या तो अडॉप्ट किया गया है या स्टील किया गया है। They will tell you you are crazy, money hungry people हैं ये लोग जो कि पैसे के लिए आपके साथ रिश्ता रखते हैं। तो यहाँ पे हो सकता है आपको अडॉप्ट किया गया हो, हो सकता है कहीं से स्टील किया गया हो, और मे बी किसी ने हमेशा ही, क्योंकि आपने ऐसी फैमिली में जन्म लिया जिनको सिर्फ पैसे से या फिर मेटलिस्टिक चीज़ों में ही इंटरेस्ट था या पैसे में ही इंटरेस्ट था, उन्होंने हमेशा वैसा ही इंटरेस्ट रखा, उसमें रुचि रखी और आपकी भावनाओं को या फिर जो इमोशनल चीज़ें होती हैं उसको कभी मैटर नहीं किया, तो आपकी इमोशनल सेंसिटिविटी को कभी मैटर नहीं किया। लेकिन ये लोग वो रहे हैं जो कि अगर कोई इनके सामने रो रहा है तो ये उसके साथ आंसू बहाने वाले लोग रहे हैं कि ये भी दो आंसू बहाकर ही उठेंगे, उससे पहले नहीं उठने वाले हैं ये, क्योंकि ये कैमिलियन की एनर्जीज में है जो कि रूप और रंग को बदलता है, जो कि अपने रंग को बदलता है। तो भैया गिरगिट की जैसे हैं। Thank you so very much. Doubt नहीं करना किसी बात पर। Thank you so very much dear divine. ये चाहते हैं कि आप अपने आप पे डाउट करें, आप इस बात पे डाउट करें कि ऐसा हो भी सकता है कि नहीं हो सकता। When they are digging in your subconscious, I was there, I am there watching everything. तो ये आपकी एनर्जीज में एडिक्शंस डालने की या फिर नेगेटिव एनर्जीज डालने की कोशिश कर रहे हैं ताकि आपके साथ आपको पता ही ना चले कि कैसे अचानक आपके जीवन में चीज़ें खत्म हो गई। लेकिन यहाँ पे माँ काली ने ऑलरेडी कहा है फ्रॉम डेथ कम्स रीबर्थ, यानी कि अंत ही आरंभ है, तो आपके लिए कुछ भी चीज़ें टेंशन वाली नहीं है। Thank you so very much dear divine, thank you God. इसके आगे मैसेजेस नहीं लेंगे। रिमोट प्लेसेस से लोग दूर दराज से ये चीज़ें करते हैं या कर पाते हैं। बॉटम ऑफ the deck है गार्जियन एंजल का card. Thank you so very much divine. Messages को ख़त्म करने के लिए, इस रीडिंग को ख़त्म करने से पहले आप क्या गाइड करना चाहते हैं? Thank you so very much. आप डिवाइन को क्या, डिवाइन आप कलेक्टिव को क्या गाइड करना चाहते हैं? Thank you so very much dear divine. Okay, intention, तो इंटेंशन मैटर करती है कि आप किस तरह की इंटेंशन रखते हैं अपनी लाइफ के लिए। तो आपको अपनी इंटेंशंस को क्लियर करना होगा और आप अपनी इंटेंशन को क्लियर करेंगे, अपनी सोच को सही रखेंगे, सही दिशा में रखेंगे, तो वो चीज़ें अपने आप ही हो जाएंगी। एन्चेंटमेंट का कार्ड है, तो आपको बिल्कुल भी आपके ऊपर कोई भी मैजिकल इफेक्ट नहीं होने वाला है। आप ऑलरेडी प्रोटेक्टेड हैं, मेरी इस बात को ध्यान रखिएगा। और आपको कोई भी, आपको विश्वास रखना है जो भी आप सोचते हैं अपने जीवन के लिए कि ये हो सकता है, ये मिरेकल हो सकता है या मेरी लाइफ में ये हो सकता है, वो हो सकता है, लेकिन उस पर विश्वास आपको रखना होगा और आपको डिवाइन से हेल्प भी मांगनी होगी। ठीक है, आपको लूज होप नहीं करनी है, यानी कि अपनी होप ख़त्म नहीं करनी है, आशा से निराशा में नहीं जाना है। रोमांस का यहाँ पे कार्ड है और आपको ऐसे लोगों से भी सावधान रहना है जो कि आपके लिए गलत भावनाएं रखते हैं। बाकी अगर आपको लगता है कि आपको कहीं जाने आने की ज़रूरत है तो ज़रूर जाइएगा, लेकिन यहाँ जो मैं समझ पा रही हूँ, ईश्वर चाहते हैं कि किसी तरह की फॉल्स एनर्जी से आप सावधान रहें, क्योंकि कैमिलियन की एनर्जीज में आया है रोमांस का कार्ड, तो आपको ऐसे लोगों से सावधान रहना होगा जो प्यार के नाम पर अपने रंग बदलते हैं, चाहे वो कोई भी हो। ठीक है, तो फॉल्स रोमांस की कोई एनर्जीज हो सकती हैं या फिर आपसे कोई झूठा प्यार दिखा सकता है।
Thank you, ये किसी ने दिखाया है। Thank you so very much dear divine. Power, तो आप अपनी पावर में रहिए और अपने आप को पावरलेस नहीं बनाइए। ये लोग आपको कंट्रोल करना चाहते हैं। बॉटम ऑफ the deck कितना खूबसूरत कार्ड है आर्कएंजल माइकल का। तो आर्कएंजल माइकल हैं यहाँ पे आपको प्रोटेक्ट करने के लिए। तो आर्कएंजल माइकल के डेक से भी दो कार्ड ले लेते हैं क्योंकि वो अपीयर हैं यहाँ पे। Thank you so very much dear Archangel Michael. क्या गाइड करना चाहते हैं? सिर्फ दो कार्ड लूंगी आर्कएंजल माइकल के डेक से। Don't settle for less. तो देखिए यहाँ पे चाइल्ड मैजिकल, चाइल्ड ऑर्फन की एनर्जीज थी। आर्कएंजल माइकल भी यही कह रहे हैं, you are a child of the divine. तो आप चाहे मैजिकल चाइल्ड हैं, चाहे आप ऑर्फन चाइल्ड हैं, लेकिन आप ईश्वर के चाइल्ड हैं, बच्चे हैं, और आप हर वो चीज़ चाहते हैं, जो भी सपने आप देखते हैं वो आप पूरा करना डिजर्व करते हैं। Don't give up. मैंने आपसे यही कहा था अभी कि आपको अपने सपनों पर विश्वास करना होगा। So very much Archangel Michael. एक और लास्ट कार्ड दे दीजिए। Thank you so very much dear Archangel Michael आपकी गाइडेंस के लिए। Welcome abundance into your life. Prosperity is on its way to you. Have faith that source will heal your financial challenges. तो अगर आपके कोई फाइनेंशियल चैलेंजेस हैं तो बिल्कुल वो सही होंगे। और इस आर्कएंजल माइकल के डेक से मैं रिवर्स कार्ड नहीं लेती हूँ, पहले बता रही हूँ। Don't give up on love. तो आप अगर आपकी लाइफ में फॉल्स रोमांस की एनर्जी आती भी है तो भी आपको ये नहीं सोचना है कि लोग झूठे ही हैं। और relationship you cherish can be healed. अगर आपका रिश्तों में कुछ अलगाव है वो ठीक हो सकता है। आर्कएंजल माइकल से मदद मांगिए ताकि आप माफ़ कर सकें उन लोगों को जो नहीं जानते कि आपके साथ कैसे रिश्ता रखना है और जिसकी वजह से आपने अपनी बाउंड्रीज बना ली हैं या फिर आपने दीवारें खड़ी कर ली हैं दिल में, ताकि आप आगे बढ़ सकें और आप फिर से अपनी लाइफ में लव को welcome कर सकें। ट्रस्ट कीजिए अपने डिवाइन पर्पस पे, अपनी लाइफ के इस एक्सपीरियंस पे जो कि आपको बहुत कुछ सिखा रहा है। तो होप कि ये मैसेजेस कुछ भी आपके काम में आ सकें तो मुझे बहुत खुशी होगी। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में बताइएगा फैमिली ये रीडिंग आपके लिए कैसी रही। और अपनी एनर्जीज में आपको बिल्कुल भी होप को लूज नहीं करना है। माँ काली अपीयर हैं, आर्कएंजल माइकल अपने आप अपीयर हैं। आपको कहा गया है अपने आप पे ट्रस्ट कीजिए और ईश्वर आपके साथ हैं, उनसे मदद मांगिए। और आपको कम में सेटल नहीं होना है क्योंकि ईश्वर ने आपके सपनों को पूरा करने का चार्ज अपने हाथ में ले रखा है। ठीक है, आपका समय बहुत बहुत शुभ हो। Thank you so very much. God bless you all.